ओम सिरी गनीशाय नमदोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 25 अक्टूबर मंगलवार की रासी फल के बारे में कि यह दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिभी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिग्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा करकराशी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज कोई महत्पपूर्ण और लाबदाएक सूचना आपको प्राप्त होगी दोस्तो और जानकारों के साथ अपने संबंदों को और अधिक मजबूत करें ये संबंद आपके लिए आर्थिक संबंदित कई नई उपलब्दियां उत्पन कर सकते हैं जो आपके भविश्य के लिए काफी लाबदाएक साबित होंगे दोस्तो साथ यसाथ आज कोई पैत्रिक संपत्ती संबंदित मामलों के हल होनी की भी आज संभावना है दन के निवेस संबंदित कार्यों पर आज आप विशेश रूप से ध्यान दें लाबदायक समय आज आज आपके लिए चल रहा है इसका आप भरपूर सद्यों प्योग करें दोस्तो कर्म धर्म वे समाजिक सेवा संबंदित कार्यों के परती आज आपका रुज़ान रहेगा किसी भी कार्य को करने से पहले उसके बारे में आप गहराई से चानवीन करें इससे आपको उत्तम रिजल्ट प्राप्त होंगे साथ ही साथ समाज में आपका मान सम्मान वेरुत्बा भी बढ़ेगा बच्चों की किसी उपलब्दी से घर में आज सुकून बरा माहूल रहेगा अगर घर में सुधार या साज सज्जा संबंदित कोई योजना बन रही है तो वास्तु संबंदित नियमों का भी आप अवश्य पालन करें दोस्तों किसी मित्र के मुसीबत के समय में आज आप उसका सयोग करेंगे जिससे आपको आत्मिक खुसी प्राप्त होगी साथ ही आपका अपने उसूलों और सिद्धानतों पर अडिक रहना समाज में आपके मान सम्मान में भी विरत दी करेगा बुजुर्गों का आशिरवाद और इसमें आज आपको प्राप्त होगा रचनात्मक वैधार्मिक क्रिया कलापों के पिरती आज आपका रुजहान रहेगा जरुतमंदों की साहिता में भी आज आपका समय व्यतित होगा चुनोतियों को स्विकार करना आपके लिए उपलब्दी का मार्ग भी आज खोलेगा जिससे आपको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो आप बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो आज आप अपने स्वयभाव पर नियंतर रखें क्योंकि कभी कभी वहवार में चड़ चड़ापन आपको अपने लक्षे से भटका सकता है और किसी से धन संबंदित लेन देन को भी आज इस्तगिधी रखें दोस्तो आपके श्वयभाव में एक कारण ही गुसा या उग्रता आने से अचानक ही बनते बनते कामों में विग्न पड़ जाता है इसलिए आत्म अवलोकन करना आवश्चक है और अपनी किसी भी योजना पर कार्य करने से पहले उस पर अच्छी तरह से सोच विचार कर ले दोस्तो बच्चों के किसी समस्या को लेकर आज तनाव रहेगा उन्हें मार्ग दरसन देने की आपको आवश्चकता है मकान वे गाड़ी से संबंदित काग जादों को आप बहुती अधिक समाल कर रखें उनके खोने या रख कर बूलने की आज संभावना बन रही है दोस्तो अपने खर्चों को सीमित रखें नहीं तो बजट बिगड़ सकता है किसी नजिदी की रिष्टिदार से आपकी जिद की वज़े से संबंद खराब होनी की भी आसंग का है दोस्तो अपने श्वबाव में लचीला पन रखें तता रिस्तों की मरियादा का भी आपको ध्यान रखने की आवश्चकता है दोस्तो संतान की किसी गलत संगती की वज़े से आज चिंता रहेगी परन्तु आपकी समस्दारी वे सूजबूज से समस्या का हल भी निकलेगा ध्यान रहें कि भावुकता में आकर कोई भी निर्न ना लें वेवारिक जश्टी कौन रखना आपके लिए आवश्चक है दोस्तो विरोधी आपके लिए आज कुछ मुश्किलें पैदा कर सकते हैं परन्तु आप अपना आत्म विश्वास बनाए रखें आपको विजय हासिल होगी दोस्तो साथी साथ आपको अपनी योजनाओं में आज सफलता प्राप्त करने में कुछ मुश्किलों का भी सामना करना पड़ सकता है जिस से आपका मांसिक तनाओ बढ़ सकता है थोड़ा सावधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं जब की लव लाइफ के शिरेने वाली है दोस्तो वहवायत जीवन को खुस में बनाने में ही आपकी भूमी का अधिक महत्पपूर रहेगी प्रेम संबंद में किसी प्रकार की खटास उत्पन होनी की संभावना बन रही है अपने वहवार को आप सैयम रखें दोस्तो अपने प्रते कारे में जीवन साती की सला लेना आपके कही कारे को पूरा करने में मदद करेगा प्रेम संबंदों में भी परिवारी के शुकरती प्राप्त होगी दोस्तो वैस्तता के कारण घर परिवार की देखवाल में उचित समय नहीं दे पा रहे हैं प और माहूल को खुसनुमा बनाने के लिए मनोरंजन संबंदित प्रोग्राम भी बनाएं इससे आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत होंगे और आपके प्रेम जीवन में काफी गहराई आएगी और आपका वैवाईक जीवन काफी खुसनुमा बना रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं जब कवेवसाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों करेच छित्र में कोई भी काम करने से पहले किसी अनुबब व्यक्ति की सला आवश चले क्योंकि कुछ निर्ने गलत होने की आज आशंका है विद्ध्यार्तियों को भी कहीं नोकरी संबंदित विबागिय परिक्षा में मन मुताविक परिणाम प्राप्त हो सकते हैं किसी विशिष्ट व्यक्ति से आज मुलाकात हो सकती है और उसकी सला आपके व्यवसाय के लिए अधिक फायदेबंद तथा तरक की दायक रहेगी दोस्तों इसकी बहुत अधिक आवश चक्ता हैं इस दोस्तों व्यवसाय को लेकर भी आज कोई नजदी की यात्रा संभव हैं अगर किसी नए कारे की सुरुवात की हैं तो अब उसके उचिते परिणाम आपको मिलने सुरू हो जाएंगे नौकरी सेवारत व्यक्ति के लिए भी कुछ ने अवसर आज बन रहे हैं दोस्तों आप अधिकी मित्र की सला पर गंभीरता से विचार करें तो कि यह सला आपके लिए काफी फायदेवन्द साबित हो सकती हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला हैं दोस्तों आज गला खराब और खासी जुखाम जैसी समस्यां उत्पन हो सकती हैं ला परवाई ना करें अपनी दिन चरिया विवस्थित रखें और आयरुवेदिक चीजों का भी अधिक से अधिक आप शेवन करें साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रूजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते अवश्य जलाएं और साथी साथ वहीं बैटकर एक बार बहुती सच्य मन से बहुती स्रदभाव से हन्वान चालिसा का पाठ एक बार आप अवश्य करें और साथी साथ अपनी मनों काम नए मांगें जैंदोस्तों ऐसा करने मात्र से ही भगवान बजरंगली बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको सीघरेही सुबफ फलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कार्य बहुत यासानी से भगवान बजरंगली के असिरव आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्वोक्स में जैब जर्मबली अवश्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद